Hello दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे जहाँ भी होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हमारी यहाँ पर इकोनॉमिक्स की सीरीज चल रही है, जो यहाँ पर हम vision 365 PT 2022 यहाँ पर देख रहे हैं। इसका लेक्चर नंबर डी यहाँ पर हम लोग देखेंगे। तो देखिए, जिन लोगों ने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं वो लोग जाकर के देख सकते हैं। तो जहाँ पर हम लोगों ने स्किप किया था वहाँ से ही हम लोग यहाँ पर कंटिन्यू करने वाले हैं। तो देखिए, यहाँ पर हम लोग देखेंगे इकोनॉमिक्स को, और जिन लोगों ने बहुत सारे प्यारे प्यारे कमेंट्स किए, आप लोग इसी तरह से कमेंट्स करते रहिए। ओके, तो काफ़ी मोटिवेशन मिलता है इससे और हमें पता चलता है कि हमारे कंटेंट है वो किस तरह से है और आप लोगों की क्या डिमांड है समय के साथ में। और देखिए, 1000 सब्सक्राइबर का जो हमारा टारगेट है उसे जल्द से जल्द आप लोग कवर कर ही देंगे। ओके, और जो आपको बहुत सारी वीडियो है वो हमने आपको देने की बात की थी, वो सारी वीडियोस हैं यहाँ पर आपको मिलेंगी। और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अभी आप लोगों के लिए, हमारे अचीवर बैच में एडमिशन नहीं लेना है, यानी कि अभी हमारी जो ऐप है वो ऐप पर जाकर के हमारा जो बैचेस चल रहे हैं इन बैचेस में आपको एडमिशन नहीं लेना है। अगर जो लोग हमारी ऐप को इंस्टॉल करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। एक महत्वपूर्ण सूचना है आप लोगों के लिए कि आप लोगों के लिए यहाँ पर हम लोग 3 बैचेस हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट लॉन्च करने वाले हैं। वो आपको एक UPSC का देखने को मिलेगा जिसे IAS बोलते हैं। हिंदी मीडियम का हमने अभी पूरी अपनी टीम से डिस्कशन किया था, तो टीम हम वो बोली एग्री हो गई है कि हम यहाँ पर पढ़ाने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा आप लोगों के लिए UP PCS और बिहार PCS है, दो स्टेट के जो हम PCS हैं वो भी हम आप लोगों के लिए free of cost YouTube channel पे पढ़ाएंगे। तो जल्द से जल्द आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरह से हमसे जुड़े रहिए। हम आपको बहुत कुछ नया नया लेकर के आते हैं। अगर आप लोग अदर स्टेट के भी PCS देते हैं तो बताइएगा, अगर उसके भी ज़्यादा स्टूडेंट हो गए हमारे पास में तो उस दूसरी टीम में वो भी हम जोड़ने का प्रयास करेंगे और आप लोगों के लिए उस स्टेट का भी PCS free of cost लाने का प्रयास करेंगे, जैसे कि MP PCS हो गया, राजस्थान PCS हो गया, तो आप लोग बताइएगा। ओके, तो चलिए हम लोग आते हैं सबसे पहले अपने टॉपिक के ऊपर, देखते हैं जो आज का हमारा लेक्चर है। तो आज हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पर जहाँ पर हमने स्किप किया था वहां से हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे बॉन्ड्स के बारे में देखेंगे। तो बॉन्ड्स देखिए जो न्यूज में है वो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक। तो बॉन्ड्स किसे बोलते हैं, जैसे कि हम आपको बताए थे जब हम आपको मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट पढ़ा रहे थे, जैसे कि अगर जिस पत्र की जो मैच्योरिटी पीरियड होता है, मतलब जो परिपक्वता की अवधि होती है वो 365 दिनों से ज्यादा की होती है, उसे हम बॉन्ड्स बोलते हैं। और इसी तरह से अगर 365 दिनों से यानी कि एक वर्ष से कम की अवधि होती है तो हम उसे बिल बोलते हैं। बहुत अच्छे से आप लोगों को वहां पर बताए थे। जिन लोगों ने मैराथन क्लासेस इकोनॉमिक्स के नहीं देखी है जाकर के देख लीजिए, वहां पर बहुत कुछ आपको इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ाई हैं। ओके, पूरा का पूरा इकोनॉमिक्स का रिवीजन करा दिया है, सिर्फ 3 वीडियो में 8 से 9 घंटे की वीडियो है, उसमें पूरा इकोनॉमिक्स आपका फिनिश करा दिया गया है। इस बार जो 2022 का पीटी दे रहे हैं वो जाकर के जरूर से जरूर उस वीडियो को देखिएगा जाकर के। तो देखिए इसमें देखिए पहला जो टॉपिक है जो न्यूज में रहा है वो है भारत का प्रथम यूरो मूल वर्ग का जो ग्रीन बॉन्ड है वो यहाँ पर जारी किया गया है। तो ये किसके द्वारा जारी किया गया है तो आपको देखने को मिलेगा पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड है, इसने 300 मिलियन यूरो का जो एक ग्रीन बॉन्ड है वो जारी किया है 7 वर्ष के लिए। ओके, तो इसलिए न्यूज में आ गया। पहले हम ये जान लेते हैं ग्रीन बॉन्ड आखिर होता क्या है।
तो देखिए नाम ही से इससे लग रहा है ग्रीन मतलब हरित। तो देखिए हरित बॉन्ड यानी कि ग्रीन बॉन्ड क्या होता है, इससे जो पैसे कलेक्ट किए जाते होंगे उनका निवेश यानी कि उन पैसों को कहाँ लगाया जाता होगा, जो हरित परियोजनाएं होती हैं। हरित परियोजनाएं का मतलब है जैसे कि अक्षय ऊर्जा, जैसे कि आपको सोलर पैनल लगाना है यानी कि पवन चक्की लगाना है, मतलब जो अक्षय ऊर्जा होती है उसमें लगाना है। स्वच्छ परिवहन के लिए ऐसी परियोजनाओं में अगर निवेश करना है तो आप लोग ग्रीन बॉन्ड जारी करके पैसे को कलेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है। चलिए हम लोग देख लेते हैं फर्स्ट टाइम इसको किसने लॉन्च किया था। तो देखिए फर्स्ट टाइम 2007 में यहाँ पर जो वर्ल्ड बैंक है और यूरोप की जो निवेश बैंकें हैं इन्होंने मिलकर के इसको स्टार्ट किया था। भारत में सबसे पहले इस ग्रीन बॉन्ड का कब उपयोग किया गया, तो सबसे पहले भारत में इसका उपयोग 2015 में किया गया। तो 2015 में सबसे पहले भारत में यस बैंक के द्वारा ग्रीन बॉन्ड है वो जारी किया गया था और इसमें कोई इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला जो हमारा टॉपिक है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अस्थिर दर वाले फंड। तो ये क्या है, ये देखिए ये भी एक प्रकार का बॉन्ड होता है, मतलब अस्थिर दर, मतलब इससे समझ में आ रहा है इसकी दर होती है, मतलब रेट होती है वो अस्थिर रहता होगा। देखिए नाम के अंदर ही सब कुछ छुपा हुआ होता है, आपको ज्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है, थोड़ा सा आपको चीजों को समझने की आवश्यकता है। तो देखिए अस्थिर वाले फंड्स यानी कि फ्लोटिंग रेट फंड की बात की जा रही है, तो ये की भी क्या है, एक प्रकार के बॉन्ड्स ही है। इनमें क्या होता है, इनकी विशेषता क्या होती है, इनकी विशेषता होती है जैसे जैसे समय के साथ में जो ब्याज की दरें होती हैं उनमें परिवर्तन आता है तो इन बॉन्ड्स की भी दर में परिवर्तन आता है। इन्हीं को बोलते हैं फ्लोटिंग रेट ऑफ फंड, यानी कि फ्लोटिंग रेट फंड के नाम से बहुत नामों से इनको जाना जाता है। हाल ही में इनमें वृद्धि हुई है। वृद्धि क्यों हुई है, जो निवेशक हैं उन्होंने इसमें रुचि ली है। रुचि इसलिए ली होगी क्योंकि उन्हें लगता होगा कि भविष्य में दरें हैं, ब्याज की दरें वो बढ़ेंगी, इसीलिए उन्होंने ज्यादा से ज्यादा मात्रा में इस प्रकार के जो बॉन्ड्स हैं वो खरीदने का यहाँ पर प्रयास किया। देखिए आसान शब्दों में समझिए, इकोनॉमिक्स से थोड़ा सा आप लोगों के लिए कॉम्प्लिकेटेड देखने को मिलेगा, लेकिन कॉम्प्लिकेटेड हम ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम उसको कितना कॉम्प्लिकेटेड बना दें। हम आपको एकदम आसान भाषा में यहाँ पर समझा देते हैं। तो देखिए एक आपको यहाँ पर तीसरा टॉपिक देखने को मिलेगा, सामाजिक प्रभाव बंध पत्र। बंध पत्र का मतलब ये भी क्या है, एक प्रकार का बॉन्ड है जिसको इस इंग्लिश में बोलते हैं सोशल इम्पैक्ट बॉन्ड के नाम से, शॉर्ट में SIB के नाम से इसको जानते हैं। ये क्या है, ये आपको एक तरह का बॉन्ड नहीं देखने को मिलेगा, बल्कि क्या है आपको एक तरह का अनुबंध देखने को मिलेगा। ओके, अनुबंध का मतलब है एक तरह से एग्रीमेंट होता है, ये बॉन्ड नहीं होता। आखिर हम इसको बॉन्ड क्यों नहीं बोलते, जो सोशल इम्पैक्ट बॉन्ड है हम इसको बॉन्ड क्यों नहीं बोलते, क्योंकि बॉन्ड पे आप लोगों को पता है एक निश्चित प्रतिफल है वो प्राप्त होता है या फिर लाभांश है वो दिया जाता है। लेकिन इसलिए इसको बॉन्ड इसलिए नहीं बोला जाता है क्योंकि इसका जो इस देखिए पहले तो इसका नाम समझिए, इसका नाम है सामाजिक प्रभाव बंध पत्र, यानी कि इससे जो पैसे कलेक्ट किए जाते होंगे उनका निवेश कहाँ किया जाता होगा, सामाजिक कार्यों के लिए एक तरह से किया जाता होगा, जो सामाजिक आधारभूत संरचना है उनके निर्माण करने में, तो इसमें निवेश किया जाता होगा। तो देखिए इसलिए इसको बॉन्ड नहीं बोलते हैं, आप समझिएगा। अगर देखिए इसका जो सामाजिक परिणाम है उस पर निर्भर करता है कि यहाँ पर प्रतिफल और जो आपका मूलधन है वो रिटर्न होगा नहीं होगा। अगर देखिए किसी उद्देश्य के लिए पैसे कलेक्ट किए गए और उस उद्देश्य की प्राप्ति हो गई तो आपको प्रतिफल भी मिलेगा और जो आपने रुपए दिया था मूलधन होता है वो भी आपको रिटर्न मिल जाएगा, यानी कि आपको लाभ मिल जाएगा। लेकिन आप देखिए दूसरी कंडीशन में जिस उद्देश्य से पैसे कलेक्ट किए गए थे सोशल इंपैक्ट बॉन्ड के माध्यम से, और उस उद्देश्य की पूर्ति अगर नहीं हो पाई तो यहाँ पर प्रतिफल नहीं मिलेगा, मतलब आपको लाभ नहीं मिलेगा। लाभ तो नहीं मिलेगा, साथ में आपको देखने को मिलेगा मूलधन भी नहीं मिलेगा। यानी कि आपने 100 रुपए का ये जो SIB यानी कि सोशल इंपैक्ट बॉन्ड है वो खरीदा है और इस पर आपको लगा कि 5% का आपको एक तरह से लाभ होने वाला, तो 5% का लाभ नहीं मिला आपके लिए और साथ में उद्देश्य की पूर्ति नहीं हुई तो आपको ये मूलधन भी नहीं मिलेगा, यानी कि 100 रुपए भी आपको नहीं मिलेगा। इसीलिए इसको एक एग्रीमेंट यानी कि अनुबंध बोलते हैं, इसको बॉन्ड नहीं माना जाता है। बॉन्ड होता तो क्या होता है भाई, जो आपका मूलधन है वो आपको वापस मिलता ही मिलता है, किसी भी स्थिति में आपको प्रतिफल जितना निर्धारित किया गया था वो आपको मिलता ही मिलता, तो इसीलिए इसके लिए बॉन्ड नहीं बोलते हैं। और कुछ इसमें रॉकेट साइंस वाली जैसी चीज आपको देखने को नहीं मिलेगी। ओके, देखिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जैसे महाराष्ट्र के जो पूना जिले है इसने SIB जो ये बॉन्ड था इसको जारी किया था, तो इसके लिए UNDP India के साथ में समझौता किया गया था। तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आगे हम लोग बढ़ जाते हैं। थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं मुद्रास्फीति सूचकांक के बारे में। देखिए मुद्रास्फीति आधारित जो सूचकांक है ये, इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। देखिए इस आधार पर देखिए मुद्रास्फीति सूचकांक आधारित जो बॉन्ड्स होते हैं ये भी क्या एक प्रकार के बॉन्ड्स हैं। इसमें आगे क्या जुड़ा हुआ है, मुद्रास्फीति सूचकांक बॉन्ड जुड़ा हुआ है। यानी कि इसका मतलब होता है अगर इन्फ्लेशन तेजी से बढ़ता है तो इन्फ्लेशन तेजी से बढ़ने के बावजूद भी यहाँ पर प्रतिफल है वो आपको दिया ही दिया जाएगा। ऐसा नहीं बोला जाएगा मुद्रास्फीति बढ़ने के कारण कंपनी को घाटा होने लगा इसलिए आपको अभी प्रतिफल है वो नहीं दिया जाएगा। मुद्रास्फीति है वो बने होने के बावजूद भी आपको प्रतिफल रिटर्न किया जाएगा अगर आपने मुद्रास्फीति सूचकांक आधारित बॉन्ड खरीदा है तो। ओके, और ये किस पर बेस होता है, ये WPI पर बेस होता है। WPI क्या है, एक बास्केट होती है जिसके माध्यम से हम थोक बाजार के स्तर पर जाकर के इन्फ्लेशन की गणना करते हैं। जैसे CPI होता है सीपीआई में हम क्या करते हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इसको बोलते हैं, जिसमें खुदरा मूल्य के स्तर पर जाकर के हम मुद्रास्फीति की गणना करते हैं। अभी आपको बताएंगे WPI और सीपीआई के बारे में ऐसे पढ़ा चुके हैं, लेकिन WPI आज का टॉपिक भी आपको देखने को मिलेगा। देखिए सबसे पहले इस बॉन्ड का उपयोग कहाँ किया गया था, तो आपको 1981 में फर्स्ट टाइम ब्रिटेन में इसका उपयोग किया गया और भारत में 2013 में इंडिया में इसका उपयोग सबसे पहले किया गया। तो ओके, देखिए आखिर इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि इन्फ्लेशन की वजह से जो निवेशक हैं उनको घाटा ना हो, तो यहाँ पर आर्थिक जोखिम के संदर्भ में यहाँ पर सुरक्षा देने के लिए इस प्रकार के बॉन्ड है वो जारी किए जाते हैं। देखिए जब तेजी से इन्फ्लेशन बढ़ता है तो निवेशक हैं वो निवेश करना नहीं चाहते, अगर निवेश नहीं करेंगे तो वो इंडस्ट्री है वो कैसे आगे ग्रो करेगी, आगे नहीं ग्रो करेगी तो फिर से रोजगार के अवसर हैं वो कम होंगे, रोजगार के अवसर कम होंगे तो बेरोजगारी है वो बढ़ेगी, आर्थिक समानता है वो बढ़ेगी, तो समस्याएं बढ़ने लगेंगी। तो लोगों को यहाँ पर एक तरह से आर्थिक जोखिम के संदर्भ में यहाँ पर सुरक्षा दी जाती है, जिससे वो निश्चित हो जाते हैं कि हाँ अगर यहाँ पर मुद्रास्फीति इन्फ्लेशन रेट है वो बना हुआ है, उसके बावजूद भी हमको यहाँ पर लाभ मिलेगा, प्रतिफल का रिटर्न हमको मिलेगा ही मिलेगा। तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। देखिए ये जो होता है ये WPI और CPI दोनों पर बेस हो सकता है, लेकिन हमारे यहाँ जिसका उपयोग किया जाता है वो अभी WPI के आधार पर स्टार्ट किया गया है। ओके, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पर स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित कुछ घटनाक्रम मतलब न्यूज देख लेते हैं इस पूरे साल में जो न्यूज में रही है। तो पहला आपको देखने को मिलेगा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज प्राइम के बारे में। देखिए जिसको NSE prime बोलते हैं। NSE क्या है, एक आपको देखने को मिलेगी हमारी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है। ओके, क्या है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि हम आपको बताए थे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के बारे में सविस्तार में आपको पढ़ाए थे। ओके, तो देखिए इसने एक NSE prime है इसकी शुरुआत की है। NSE prime क्या है, तो NSE prime है एक तरह का आपको ढांचा देखने को मिलेगा जो कंपनी स्वेच्छा से इस ढांचे को अपना सकती। कोई कंपनी है, जैसे हम क्लब हैं, हम इस ढांचे को स्वेच्छा से अपना सकते हैं, हमारे ऊपर कोई बाध्यकारी नहीं है, हम अगर चाहें तो अपना लें। ओके, तो ये स्वेच्छा से हम इस ढांचे को अपना सकते हैं। इस ढांचे को अपनाने का मतलब क्या है, तो इस ढांचे के अंतर्गत क्या दिया गया है, तो इस ढांचे के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा कॉर्पोरेट गवर्नेंस की बात की गई है। किसकी बात की गई, कॉर्पोरेट गवर्नेंस मतलब अभिशासन की बात इसमें की गई है। ओके, तो देखिए अगर हमें कॉर्पोरेट गवर्नेंस अगर लाना है, अभिशासन अगर लाना है, तो इसके लिए कुछ मानदंड होंगे, कुछ पैरामीटर्स होंगे वो निर्धारित किए गए होंगे। तो इसमें जो उच्च पैरामीटर्स हैं उनको यहाँ पर निर्धारित किया गया है, जो वैश्विक स्तर पर आपको देखने को मिलेंगे।
अगर कोई है कंपनी है वो इस प्रकार के ढांचे को अपनाती है तो आपको देखने को मिलेगा इससे लाभ क्या होगा। इससे लाभ होगा कि जो कॉर्पोरेट अभिशासन है इसके मानकों में नंबर एक वृद्धि होगी। दूसरा, जो निवेशक होते हैं उन्हें उन कंपनियों की पहचान करने में सुविधा होगी कि किन कंपनियों ने अपने यहाँ कॉर्पोरेट गवर्नेंस है उसको अपनाया है। ओके, इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो निवेशक हैं उनकी गुणवत्ता में भी थोड़ा सा सुधार होगा। ओके, क्योंकि उन्हें उन ज्यादा ट्रांसपेरेंसी के बारे में पता चलेगा उस कंपनी के बारे में, तो वो अच्छे से निवेश कर पाएंगे, तो उनकी गुणवत्ता में भी थोड़ा सा सुधार होगा। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एनएसई, थोड़ा सा देखते हैं एनएसई यहाँ पर जो साइन के बारे में दिया रखा है, यानी कि जो बुलियन ब्लॉकचेन प्लेटफॉर्म है। देखिए एनएसई साइन है, ये क्या है, गोल्ड जो होता है मतलब सोना होता है, उस सोने की यहाँ पर बिकवाली की जा सकती है, लेकिन एक किस आधार पर, गोल्ड बुलियन के आधार पर यहाँ पर की जा सकती है। ये ब्लॉकचेन आधारित एक व्यवस्था होती है जिसके माध्यम से हम यहाँ पर एक तरह से जो चीजें हैं उनको खरीद बेच सकते हैं। तो वो चीज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इससे इसके माध्यम से क्या होगा, इसके माध्यम से डेटा की सुरक्षा वो भी सुनिश्चित की जाएगी, साथ में डेटा की अखंडता, और यहाँ पर आप देख सकते हैं डेटा की ट्रेसेबिलिटी, मतलब कहाँ से डेटा है वो किधर से आ रहा है किधर से जा रहा है, यानी कि पारदर्शिता की भी बात यहाँ पर कहीं ना कहीं की जा रही है। ओके, चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पर ग्वारेक्स के बारे में। ग्वारेक्स क्या है, ये देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नैस्डैक के द्वारा इसको जारी किया गया है। ये क्या है आपको देखने को मिलेगा, हमारे देश की नेशनल कमोडिटी है, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगी। इसी ने ग्वारेक्स है इसको प्रारंभ किया है। ग्वारेक्स क्या है, ग्वारेक्स एक तरह से आपको सूचकांक देखने को मिलेगा, एक इंडेक्स देखने को मिलेगा जो मूल आधारित सूचकांक है। अगर आपसे पूछा जाए ग्वारेक्स क्या है, ये मूल आधारित सूचकांक आपको देखने को मिलेगा। जो ग्वार होती है, ग्वार की फरी आप लोग बनाते भी होंगे, जो ग्वार की फरी होती है जिसकी सब्जी बनाई जाती है, उसी के जो प्रेजेंट टाइम में मूल्य चल रहे हैं उनको ट्रेस करती है, उनके मूल्य को दर्शाती है कि उसके मूल्य में क्या उतार चढ़ाव आ रहा है। अगर हम ग्वार की बात करें तो भारत आपको देखने को मिलेगा विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है, और पूरे ओवरऑल विश्व में जितना ग्वार का उत्पादन किया जाता है उसमें 80 से 85% अकेले भारत उत्पादन करता है। ओके, तो और अगर हम बात करें राज्यों में, तो राज्य में आपको देखने को मिलेगा पहले स्थान पर कौन है, राजस्थान आपको देखने को मिलेगा जो ग्वार का सबसे ज्यादा उत्पादन करता है। और दूसरे और साथ में आपको देखने को मिलेगा जो नैस्डैक क्या है वो आपको कृषि कमोडिटी एक्सचेंज आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि अभी हम आपको बताए थे। और कोई इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। ग्वारेक्स है वो किसने प्रारंभ किया है, तो आपको ध्यान रखना है नैस्डैक ने ही इसको प्रारंभ किया है। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एंकर इन्वेस्टर के बारे में देखते हैं। देखिए एंकर इन्वेस्टर क्या होते हैं, हम आपको वहां पर पढ़ाए थे, एंजल इन्वेस्टर और एंचोर इन्वेस्टर के बारे में हम आपको पढ़ाए थे। तो देखिए हम आपको बताए थे कि देखिए ये कौन होते हैं, संस्थागत निवेशक होते हैं। जैसे एंजल इन्वेस्टर होते हैं वो इंडिविजुअल होते हैं, वो अपना पैसा लगाते हैं, लेकिन जो एंकर इन्वेस्टर होते हैं ये कौन होते हैं, संस्थागत स्तर पर दूसरों का पैसा कलेक्ट करके लगाते हैं। तो ये संस्थागत आपको निवेशक देखने को मिलेंगे। तो एक एंकर को कम से कम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि 10 करोड़ रुपए है वो निवेश करने अनिवार्य है, यानी कि 10 करोड़ रुपए से कम का निवेश नहीं किया जा सकता। आखिर ये न्यूज में क्यों, तो न्यूज में इसलिए है, LIC है वो अपने एंकर निवेशकों को 25,000 करोड़ रुपए है वो जुटाने के लिए यहाँ पर प्रयासरत है। तो देखिए यहाँ पर क्या किया जाता है, जब कोई भी कंपनी होती है वो प्रारंभ में अपना आईपीओ लेकर के आती है। जैसे अभी LIC वो अपने आईपीओ लेकर के आ रही है, जिसको इनिशियल पब्लिक ऑफर बोलते हैं। इनिशियल पब्लिक ऑफर क्या होता है, देखिए इनिशियल पब्लिक ऑफर होता है जब कंपनी स्टॉक एक्सचेंज के बिना सबसे पहले अपने शेयरों को अपने इच्छुक निवेशकों को डायरेक्ट बेचती है, तो उसे हम आईपीओ बोलते हैं उस कंपनी का। हम आपको शेयर मार्केट बहुत अच्छे से पढ़ाई दे यहाँ पर, क्योंकि रिवीजन आपको करा रहे हैं, क्योंकि आप लोग यहाँ पर सिर्फ पेपर देने जा रहे हैं तो आप लोग सब बेसिक चीजें पढ़े रखे होंगे। तो यहाँ पर हम सिर्फ वो चीजें देखते हैं जो न्यूज में आई हैं और आपका क्विक रिवीजन करा देते हैं। तो देखिए ये चीज आपको देखने को मिलेगी, इनिशियल पब्लिक ऑफर है, ये चीज आपको देखने को मिलेगा। ओके, तो क्या होता है जब कोई कंपनी है वो अपने आईपीओ लेकर के आती है, वो कोशिश करती है कि ज्यादा से ज्यादा मात्रा में संस्थागत निवेशकों को आकर्षित किया जाए, आमंत्रित किया जाए, जिससे अन्य निवेशक होते हैं ना वो अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं, उनमें थोड़ा सा आत्मविश्वास बढ़ जाता है और उस कंपनी में वो भी निवेश करने के इच्छुक हो जाते हैं। ये चीज आपको देखने को मिलेगा। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्क्रू खाता के बारे में देखते हैं। देखिए स्क्रू खाता क्या है, ये आपको देखने को मिलेगा एक ट्रस्ट की तरह इसमें पैसे हैं वो जमा किए जाते हैं। इसमें जो पैसे हैं वो किसी तीसरे पक्ष के द्वारा जमा किए जाते हैं, लेकिन उन पैसों को निकालने के लिए यहाँ पर दो या दो से अधिक जो पक्ष होते हैं वो मिलकर के वित्तीय लेन देन को संभव बनाते हैं। तो वही देखने को मिलेगा। न्यूज में क्यों है, तो आपको देखने को मिलेगा SAT है, उसने NSE को एक स्क्रू खाता में जो 6000 लगभग में 6000 करोड़ रुपए है वो रखा हुआ था, उसको विड्रॉ करने की अनुमति दे दी है। तो कोई इतनी इंपॉर्टेंट चीज आपको देखने को नहीं मिलेगी। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्टैगफ्लेशन के बारे में। अगर देखिए अगर हम स्टैगफ्लेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा स्टैगफ्लेशन क्या है, तो हम आपको बताए थे समृद्धि रहित मुद्रास्फीति जिसको एक तरह से बोलते हैं, जिसको बोलते हैं स्टैगफ्लेशन। इसमें इन्फ्लेशन रेट है वो बना रहता है, लेकिन इन्फ्लेशन रेट बने होने के बावजूद भी यहाँ पर इकोनॉमिक ग्रोथ है वो या तो बहुत कम होती है या फिर दर्ज नहीं होती है। ऐसी स्थिति कहाँ पाई जाती है? ऐसी स्थिति जो विकसित देश होते हैं जहां पर वो अपने उपभोग के चरम स्तर को पार कर चुका होता है, उस वहां पर इस तरह की चीजें आपको देखने को मिलेंगी। जैसे हम आपको एग्जांपल दिए थे कि 100 लोग हैं किसी देश में, 100 लोगों के पास में 100 कारें हो गई, 100 टीवी हो गई, 100 घर हो गए, तो अब क्या होता है वहां पर इन्फ्लेशन रेट तो बढ़ता चला जाता है, लेकिन चीजों की मांग नहीं होती है, जिस कारण उत्पादन नहीं होता। उत्पादन ना होने के कारण इकोनॉमिक ग्रोथ है वो दर्ज नहीं होती है, जैसे कि जापान आपको देखने को मिलेगा। ओके, तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी और कुछ नहीं है। स्टैगफ्लेशन आप लोगों के लिए वहां पर बहुत अच्छे से पढ़ाई थे। इसके अलावा देखिए अगर आगे हम बढ़े तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा विधिक इकाई पहचान करता है। देखिए विधिक इकाई पहचान करता है जिसको लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर बोलते हैं। ये क्या है, अगर सीमा पार वित्तीय लेन देन करना है तो यहाँ पर आरबीआई ने यहाँ पर एक नियम बना दिया है कि अगर आप 50 करोड़ रुपए या फिर उससे अधिक का कोई भी पूंजी खाता या फिर चालू खाता के तहत आप वित्तीय लेन देन संभव करते हैं सीमा पार। सीमा पार का मतलब है एक देश से दूसरे देश में अगर आप करते हैं तो यहाँ पर ये अनिवार्य कर दिया है, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर करना आपके लिए अनिवार्य है। आखिर ये होता क्या है, तो एक आपको देखने को मिलेगा 20 वर्ण का एक अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है जिसके माध्यम से किसी व्यक्ति की पहचान की जाती है, किसी ट्रस्ट की, किसी कंपनी की, किसी निगम की पहचान की जाती है। तो ये आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए किस पर आधारित, तो अंतरराष्ट्रीय मानकीकरण संगठन जिसको ISO बोलते हैं उसके 17,442 मानक पर आधारित है। इतना आपको नहीं पढ़ना है, बस आप लोगों को इतना ध्यान रख लेना है ये किसके मानक पर आधारित है, बस। ओके, और इसमें कोई इंपॉर्टेंट इतनी नहीं है। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ओके, इसको जारी कौन करता है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए ये क्या है, ये तो हम लोगों ने देख लिया। एक आपको अल्फा न्यूमेरिक कोड 20 अंकों का देखने को मिलेगा। देखिए इसका यूज क्यों किया जाता है, तो यूज इसलिए किया जाता है कि जो विश्व भर में वैश्विक लेवल पर जो वित्तीय लेन देन किया जाता है उसमें पक्षों की स्पष्ट रूप से पहचान की जा सके। ओके, यानी कि ये पैसा है वो कहाँ से आ रहा है, किसके माध्यम से आ रहा है, वो चीज की आपको देखने को मिलेगी। ओके, और इसके अलावा ये जारी कौन करता है, तो आपको देखने को मिलेगा जो global legal entity identifier foundation है उसके द्वारा इसको जारी किया जाता है। तो ये भी चीज है जो इंपॉर्टेंट है थोड़ी सी, जो आपको याद रख लेनी है। ओके, और इतनी इंपॉर्टेंट इसमें कुछ भी नहीं दिया रखा है। हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा बात करते हैं जो समकारी लेवी के बारे में, जिसको इक्वलाइजेशन लेवी बोलते हैं। इक्वलाइजेशन लेवी क्या एक प्रकार का शुल्क है। ओके, जो शुल्क लगाया जाता है, एक तरह से फीस आपको देखने को मिलेगी, एक तरह से शुल्क देखने को मिलेगा। इस शुल्क क्यों लगाया जाता है, इस शुल्क के माध्यम से कर संबंधी घटक हैं उनको बराबर कर दिया जाता है। किसके, तो जो ई कॉमर्स की जो कंपनियां होती हैं उसमें कुछ निवासी होती हैं और कुछ होती है वो अनिवासी होती है, मतलब वो भारत के ई कॉमर्स कंपनियां नहीं होती हैं। तो इन दोनों के बीच में जो टैक्स लगाया जाता है, कर लगाया जाता है, इनमें जो अंतर होता है उस अंतर को बराबर करने के लिए यहाँ पर शुल्क लगाया जाता है। जैसे कि अगर किसी के ऊपर कर कम लग रहा है तो इस शुल्क के माध्यम से दूसरे के ऊपर कर के ऊपर जो कर लगाया जाता है उस पर थोड़ा सा शुल्क आरोपित कर दिया जाता है, जिससे दोनों को इक्वल किया जा सके। तो इसी को बोलते हैं समकारी लेवी। समकारी का मतलब क्या है भाई, सम करने के लिए एक लेवी लगाई जा रही है। तो क्या है, एक तरह का एक आपको शुल्क देखने को मिलेगा। देखिए भारत में 1 अप्रैल 2020 से समकारी लेवी, जिसको बोलते हैं इक्वलाइजेशन लेवी 2.0 की शुरुआत की, मतलब उसका एक next version, latest version launch किया है। ओके, ये किसके अंतर्गत आता है, तो आपको देखने को मिलेगा कि वित्त अधिनियम 2020 के माध्यम से एक किया है। और चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं थोड़ा सा यहाँ पर वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट के बारे में। वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट है क्या है, ये किसके द्वारा जारी की जाती है, आरबीआई के द्वारा जारी की जाती है। हर 6 माह पर, मतलब अर्धवार्षिक देखने को मिलेगी, 6-6 माह के बाद में आरबीआई के द्वारा ये जारी की जाती है। इसके माध्यम से क्या किया जाता है, इसके माध्यम से जो वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट है क्या दर्शाती है, दर्शाती है कि जो समसामयिक मुद्दे हैं इनके संदर्भ में हमारी वित्तीय स्थिरता है उसमें जोखिम और साथ में लचीलापन कितना है। जैसे कि मानते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, जैसे कि मानते हैं अभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई देशों में आपको राजनीतिक अस्थिरता देखने को मिलेगी। जैसे कि कई कई देश हैं वो अभी युद्ध में व्यस्त हैं, जैसे यूक्रेन हो गया और दूसरी तरफ रसिया हो गया। तो आपने देखा कि समकालिक मुद्दे कहीं चल रहे हैं, उनका प्रभाव है हमारे यहाँ जो वित्तीय स्थिरता है क्या वो बनाए रखने में सक्षम है, कितना कितना जोखिम है और कितना फ्लेक्सिबल है। तो इस चीज का यहाँ पर एक तरह से गणना की जाती है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा WPI के बारे में। देखिए WPI ये क्या है, एक तरह का बास्केट है। इसके माध्यम से इन्फ्लेशन की गणना की जाती है, इन्फ्लेशन की गणना की जाती है, लेकिन किस स्तर पर, यहाँ पर जो डेटा कलेक्ट किया जाता है वो थोक बाजार के स्तर पर किया जाता है, इसीलिए इसको बोलते हैं थोक मूल्य सूचकांक बोलते हैं। इसी तरह से CPI होता है, लेकिन ये क्या है, WPI होता है। वहां पर हम बहुत सा विस्तार में आप लोगों के लिए पढ़ाए थे। ओके, तो देखिए इसका डेटा है वो एवरी मंथ है वो रिलीज किया जाता है। इसके माध्यम से थोक स्तर पर इसके अंदर एक बास्केट होती है, उस बास्केट में वस्तुएं रखी होती हैं, उनके मूल्य में जो थोक बाजार के स्तर पर उतार चढ़ाव होता है, कीमतों में उतार चढ़ाव होता है, उन्हीं की गणना करके इसको जारी किया जाता है, जिससे पता चलता है कि इन्फ्लेशन का रेट है वो कैसा है, इन्फ्लेशन है या नहीं है, है तो कितने परसेंट का है, तो वो चीज समझ में आती है। ओके, तो देखिए इसमें कितनी वस्तुएं रखी जाती हैं, तो अभी इसमें संशोधन किया गया था 2017 में इसमें संशोधन किया गया था, तो आपको इसमें 697 वस्तुएं हैं वो इस बास्केट में आपको देखने को मिलेंगी। इस बास्केट को 3 भागों में बांटा जाता है।
प्राइमरी गुड्स देखने को मिलेंगी, दूसरी विनिर्मित वस्तुएं जिसको मैन्युफैक्चर गुड्स बोलते हैं, और साथ में तीसरे में कुछ ईंधन वाली चीजें जैसे कि फ्यूल पावर जैसी चीजों को रखा गया है। अगर हम प्राइमरी गुड्स की बात करें तो इसमें 117 वस्तुओं को रखा गया है। अगर हम मैन्युफैक्चरिंग गुड्स की बात करें तो इसमें 564 वस्तुओं को रखा गया है और 16 फ्यूल पावर जैसी चीजों को इसमें रखा गया है। ओके, इसमें देखिए आधार वर्ष है वो अब चेंज कर दिया गया है, 2011-12 इसका आधार वर्ष आपको देखने को मिलेगा। इस बास्केट में संशोधन किया जाता है समय के साथ में, लेकिन इसमें संशोधन 5 वर्ष से पूर्व नहीं किया जा सकता, लेकिन 5 वर्ष से 10 वर्ष के बीच में निश्चित तौर पर गवर्नमेंट को इसमें संशोधन करना अनिवार्य होता है। पहले इसमें आधार वर्ष था वो 2004-5 था, लेकिन अब इसका आधार वर्ष यानी कि बेस ईयर है वो 2011-12 आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि हम पहले भी आप लोगों को बता चुके हैं। इसके अलावा देखिए आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा network for greening the financial system आपको देखने को मिलेगा। ये क्या है, देखिए अभी आरबीआई है वो इसका सदस्य रिसेंटली बन गया है, इसीलिए हम लोगों के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। हम लोग देखते हैं क्या है, तो एक आपको एक समूह देखने को मिलेगा। क्या है, एक आपको समूह देखने को मिलेगा, लेकिन किसका समूह है, तो जो हमारी केंद्रीय बैंक, जो सभी देशों की केंद्रीय बैंक है और साथ में जो महत्वपूर्ण पर्यवेक्षक होते हैं उनका आपको एक समूह देखने को मिलेगा। ये आपस में मिलते हैं और बताते हैं किस तरह से हम वैश्विक स्तर पर वित्तीय स्थिरता को बनाए रख सकते हैं, जोखिम को कम कर सकते हैं, अपने सुझाव देते हैं और नई नई चीजों को अपनाते हैं, तो वो आपको देखने को मिलेगा। इसका प्रारंभ कब किया गया था, तो इसका प्रारंभ दिसंबर 2017 में इसका प्रारंभ किया गया था। पेरिस ऑन प्लेनेट सिस्टम के अंतर्गत एक यहाँ पर सम्मेलन हुआ था, पेरिस वन प्लेनेट सिस्टम जो हुआ था उसी के अंतर्गत इसका गठन किया गया था। ओके, और इसमें कोई इतनी इंपॉर्टेंट चीज नहीं है, जैसे कि अभी हम आपको बताए थे कि इसके अंतर्गत सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा किया जाता है, मतलब जो सभी के अपने अपने अनुभव होते हैं वो अपने बताते हैं, जिससे हम क्या कर सकें, वित्तीय स्थिरता को बनाए रख सकें। साथ में पर्यावरण और जलवायु जोखिम प्रबंधन के विकास में भी ये योगदान अपना देता है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं, स्कोर के बारे में देख लेते हैं। देखिए स्कोर क्या है, स्कोर पोर्टल ये क्या है, एक वेब आधारित पोर्टल आपको देखने को मिलेगा। इसमें जाकर के जो निवेशक होते हैं वो शिकायत कर सकते हैं। किसकी शिकायत कर सकते हैं, निवेशक। जैसे हमने निवेश किया है तो हम जाकर के किसी कंपनी, ओके, या फिर जो बिचौलिए होते हैं बीच में, बिचौलियों का मतलब होता है जैसे कि कंपनी अपने शेयर बेचती है तो हो सकता है वो किसी वित्तीय संस्थान के माध्यम से बेचे, जैसे बैंक के माध्यम से, बीमा कंपनी के माध्यम से, पोस्ट बैंक जो पोस्ट ऑफिस होते हैं उनके माध्यम से। तो उन बिचौलियों की अगर शिकायत करनी हो या फिर जो कंपनी होती है उनकी शिकायत करनी हो तो निवेशक जाकर के यहाँ पर जाकर के ऑनलाइन शिकायत दर्ज करा सकते हैं। तो एक आपको पोर्टल देखने को मिलेगा जिसका अभी प्रारंभ किया गया है, स्कोर पोर्टल आपको देखने को मिलेगा।
इसके अलावा देखिए परिवर्तनीय पूंजी कंपनी, परिवर्तनीय पूंजी कंपनी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। क्या है, अंतरराष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र में जो निधि प्रबंधन होता है उसके लिए परिवर्तनीय पूंजी कंपनी है वो आपको देखने को मिलेगी। इसके लिए यहाँ पर एक समिति है, केपी कृष्णन विशेषज्ञ समिति है, इसका गठन किया गया है। ओके, और इसमें कुछ इतनी इंपॉर्टेंट चीज आपको देखने को नहीं मिलेगी। ओके, थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये क्या करेगा, ये समग्र वित्तीय सेवा परितंत्र है उसका निर्माण करने में थोड़ा सा मदद करेगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पेंशन निधि नियामक और विकास प्राधिकरण के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए इसका जो प्रारंभ है, देखिए ये न्यूज में क्यों है, तो न्यूज में इसलिए आपको देखने को मिलेगी कि देखिए पहले तो हम बात करते हैं ये पेंशन निधि विनियामक और विकास प्राधिकरण है, इसका कार्य क्या होता है। इसका कार्य है कि हमारे भारत के अंदर जो पेंशन सुविधा है वो प्रदान करना और उसको विनियमित करना, मतलब रेगुलेट करना। पेंशन का मतलब क्या होता है, जो आपके लिए पेंशन दी जाती है, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम बहुत सारे बुजुर्गों के लिए पेंशन सुविधा शुरू किए हैं। जो लोग सरकारी कर्मचारी होते हैं जब वो रिटायर हो जाते हैं फिर उनको भी पेंशन मिलता है, बहुत सारे लोगों के लिए पेंशन दिया जाता है। ओके, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वही पेंशन व्यवस्था है उसको रेगुलेट करती है एक तरह से। लेकिन न्यूज में क्यों है, न्यूज में इसलिए है तो इसकी दो प्रमुख परियोजनाएं थी, उनमें आपको देखने को मिलेगा कि अप्रैल 2021 में आधार ग्राहक हैं उनमें बहुत ज्यादा विकास हुआ। देखिए आधार ग्राहक का मतलब क्या है, ग्राहकों की संख्या बढ़ी है। ओके, आधार ग्राहकों की संख्या बढ़ी। एक होता है अमाउंट में वृद्धि होना, जैसे कि मानते हैं पेंशन योजना, पहले 10 पेंशन योजना थी, पेंशन योजना है, ओके, ये मानते हैं 2019 में। अब 2020 में मानते हैं, 2020 में पेंशन योजना है वो कितनी हो गई, 20 पेंशन योजना है वो प्रारंभ की गई, 20 पेंशन योजना है वो उसका लाभ ले रहे हैं। लेकिन इसका लाभ है 10 पेंशन योजनाओं का लाभ है, मानते हैं कि 10 पेंशन योजनाओं का लाभ है, यहाँ पर 8 लोग ले रहे हैं, 8 लोग ले रहे हैं, यानी कि इसमें से कुछ लोग ऐसे होंगे जो दो दो यहाँ पर सेवाओं का लाभ ले रहे होंगे। इसी तरह से आपको देखने को मिलेगा 2020 में क्या हो गई, यहाँ पर पेंशन योजना का विस्तार हो गया, लेकिन यहाँ पर लाभ लेने वालों की संख्या कितनी है, अभी भी मानते हैं 8 लोग ही हैं। ओके, तो इसमें क्या हुआ, उन्हीं लोगों ने एक से ज्यादा यहाँ पर पेंशन योजनाओं का लाभ लेना प्रारंभ कर दिया। तो यहाँ पर क्या हुआ, बेस आधार का विस्तार हुआ नहीं। आधार का विस्तार कब होता, जब 8 जगह की जगह यहाँ पर कितने लोग हो जाते हैं, 18 लोग हो जाते हैं, यानी कि यहाँ पर अब क्या हुआ है, बेस बढ़ा है, आधार बेस बढ़ा है। तो वर्तमान में आपको देखने को मिलेगा कि जो ग्राहक आधार है उसमें 23% की यहाँ पर वृद्धि दर्ज की गई, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, देखिए अगर हम इसके बारे में थोड़ा सा बात करें तो 2003 में इसका प्रारंभ किया गया था। गवर्नमेंट ने एक संकल्प के माध्यम से इसको प्रारंभ किया था। किसको? पेंशन निधि विनियामक और विकास प्राधिकरण, जिसको शॉर्ट में PFRDA के नाम से जानते हैं। तो PFRDA का प्रारंभ कब किया गया था? 2003 में गवर्नमेंट के द्वारा एक अधिसूचना जारी की गई थी, यानी कि एक संकल्प पारित किया गया था, पारित नहीं किया गया था, एक संकल्प के माध्यम से यहाँ पर इस नियामक का गठन कर दिया गया था। तो यानी कि पहले ये वैधानिक निकाय नहीं था, लेकिन बाद में आपको देखने को मिलेगा 2013 में एक अधिनियम पारित किया गया और अधिनियम पारित करके 2000 ये अधिनियम था 2013 अधिनियम लाया गया और इसको अधिसूचित कब किया गया? 2014 में इसको अधिसूचित कर दिया गया। ओके, तो ये जो प्राधिकरण था, ये प्राधिकरण किस प्रकार का हो गया? ये प्राधिकरण अब वैधानिक निकाय बन गया, वैधानिक निकाय बन गया। वैधानिक निकाय क्यों बन गया? क्योंकि अब इसका गठन है किसके अंतर्गत हुआ? इसका गठन है वो एक अधिनियम को पारित करके किया गया। तो एक सांविधिक या फिर आप लोग इसको वैधानिक निकाय बोल सकते हैं। संवैधानिक मत समझ लेना, सांविधिक भी बोलते हैं और आपको इसको वैधानिक निकाय भी बोलते हैं। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके बारे में। आप लोगों ने यहाँ पर देखा होगा बहुत सारी चीजें, नीचे क्यों नहीं बढ़ रहे हैं। तो देखिए आज का लेक्चर है वो यहाँ पर ही फिनिश हो गया है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर हम लोगों का स्टार्ट होगा। इस पर लेक्चर आज ही रिकॉर्ड कर देंगे और कल आप लोगों के लिए मिल जाएगा। ओके, आज ही लेक्चर अभी हम रिकॉर्ड कर देंगे, थोड़ी देर में अभी जाते हैं खाना खाते हैं, क्योंकि मॉर्निंग से खाना नहीं खाए, अभी बहुत टाइम हो गया है। अभी खाना खाते हैं, खाना खा करके आएंगे तुरंत लेक्चर रिकॉर्ड कर देंगे और पूरा यहाँ पर बाह्य क्षेत्र है जो एक्सटर्नल सेक्टर है इसको कवर कर दिया जाएगा। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्टिंग करते हैं, इस लेक्चर को यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। अगर आप लोगों के लिए लेक्चर पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह से अपना सपोर्ट दिखाते रहें।